Hello everyone, welcome back to Rankers JEE. यार ये जो कॉन्सेप्ट है Limit as a sum, जिसमें आपको एक समेशन सिग्मा के फॉर्म में दिया होता है और limit n tending to infinity होता है, तो ये सिंपल सा होता है। आजकल ये एनटीए का बड़ा फेवरेट टॉपिक चला है। पिछली बार अगर आप मार्च शिफ्ट का क्वेश्चन देखोगे तो डेफिनेट इंटीग्रेशन में इस कॉन्सेप्ट के बेस पे एक क्वेश्चन आया था। तो ये बहुत ज़्यादा कठिन नहीं है, आसान है, आप पाँच मिनट के अंदर से सीख लोगे। देखो सिंपली आपको करना क्या है, अगर आपको कोई भी चीज़ ऐसी दिखती है limit n tending to infinite है और वन बाई एन आपको एक फैक्टर दिख रहा है इधर, और ये जो सिग्मा है r is equal to phi x से साई एक्स तक जा रहा है। बेसिकली ये x का फंक्शन हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। ये जो r है बेसिकली यहाँ पे वन भी हो सकता है, n भी हो सकता है। ये साई एक्स जो है आपका n, जो मेजोरिटी केसेस है ऐसा पाया गया है भाई कि आपका जो इंटीग्रेशन उधर डेफिनेट बनता है ना, ये जीरो से वन बनता है, लेकिन डायरेक्ट नहीं करना है भाई। कई बच्चे क्या है रट लेते हैं, डायरेक्ट जीरो टू वन कर देते हैं। तो ये आप अगर n का फंक्शन भी मान के चलोगे तो ये भी काम सही है, क्योंकि ये n tending to infinity, तो ऑब्वियसली ये जो सिग्मा का फैक्टर है ये n से n तक मूव करेगा। ठीक है, अब देखते हैं भाई इसे सॉल्व कैसे करना होता है। कुछ नहीं करना है भाई, आप अगर ऐसा कुछ दिया भी है या नहीं दिया है तो आप पहले तो इसको इस फॉर्मेट में बनाओगे। एनटीए पे आप देखोगे तो काफी ज्यादा ये चर्चित क्वेश्चन चल रहा है, है ना। आपको करना क्या है, इस वन बाई एन को रिप्लेस कर देना भाई आप किससे कहोगे dx से। ये जो f के अंदर r बाई एन है, इस r बाई एन को हम x मान लेंगे, क्लियर है। और ये जो Limit है, अब हम इसे कन्वर्ट कर रहे हैं। देखो सबसे पहले तो हमने इसे dx रखा और ये r को भाई r बाई एन को हमने x माना। ये जो लोअर Limit है मान लो a है और यहाँ पे b है। इस a को कैसे लिखना है, a जो होगा भाई आपका limit n tending to infinite करेंगे, और ये जो फंक्शन दिया है फाई एक्स दिया है या फाई एन दिया है तो फाई एन बाई एन आप कर दोगे यहाँ पे, सिंपल सी कहानी है। दूसरी बात, इस अपर Limit को b को हम कैसे लिखने जा रहे हैं, b लिखेंगे limit n tending to infinite, और ये जो चीज दिया है साई एक्स या फिर मान लो साई एन दिया है, साई एन डिवाइडेड बाई यहाँ पे हम एन कर देंगे। बस वही चीज यहाँ पे भी भाई आर बाई एन को रिप्लेस करोगे एक्स से, वन बाई एन को डी एक्स से, ए को कैसे लिखेंगे limit n tending to infinite phi x by n, और बी को लिखेंगे इस तरीके से। तो पहले तो इतना मैटर आप समझ लो भाई रिप्लेस कैसे करना है। याद रखना अगर ऐसा फॉर्मेट नहीं दिया है तो हम ऐसा फॉर्मेट बनाने जा रहे हैं। चलो इसके बेसिस पे क्वेश्चन पूछते हैं, आईआईटी JEE में बेसिक सा सवाल है समझने के लिए कॉन्सेप्ट। क्या कह रहा है भाई, limit n tending to infinite. अभी आपको ये जो फंक्शन दिख रहा है क्या ये डायरेक्टली आपको f of r by n के फॉर्मेट में दिख रहा है? कहोगे भैया दिख तो नहीं रहा है, बनाना पड़ेगा अपने को। तो लिखते हैं भाई ये हो गया limit n tending to infinite और ये वन बाई एन है, sigma r is equal to one से लेके टू एन तक है। देखो अब यहाँ पे ये एन का फंक्शन है तो फाइव एक्स जरूरी नहीं कि एक्स का फंक्शन हो, यहां से नीचे से अगर एन स्क्वायर कॉमन लूंगा तो एन आएगा बाहर, तो क्या मैं यहाँ पे आर बाई एन लिख सकता हूँ? बिल्कुल लिख सकते हैं भाई। ये कितना हो जाएगा one plus r by n का स्क्वायर डी, और अभी यहाँ पे डी एक्स हम नहीं लगा रहे हैं बेसिकली। अब आपको साफ साफ चमक रहा है कि भाई ये जो सिग्मा के अंदर ये f of r by n का फंक्शन बन चुका है, अब याद करो रिप्लेस कैसे करते थे, ए से लेके बी तक, इस वन बाई एन को रखा डी एक्स, इस चीज को आर बाई एन को रिप्लेस करोगे एक्स से, x divided by root over one plus x square, solve भाई खत्म। अब ए को हम क्या करते थे, कहोगे भैया ए जो था आपने बता रखा है कि limit n tending to infinite, ये जो फंक्शन है डिवाइडेड बाई एन, ये कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। यहाँ पे देखो बी Limit को कैसे रखेंगे, limit n tending to infinite two n उसके डिवाइडेड बाई एन, ये बचेगा आपका टू। तो ये जो डेफिनेट Limit होगा ये जीरो से लेके टू तक x divided by root over one plus x square d x. अब कहानी सिंपल है, अब इसमें आपको कुछ सोचना ही नहीं। अब क्या करेंगे, इसको अगर सॉल्व करना हो इसको टी स्क्वायर मान लेते हैं, टू एक्स डी एक्स कितना बन जाएगा, टू टी डी टी बन जाएगा, कैंसिल। तो एक्स डी एक्स जगह हम क्या रख देते हैं भाई, कहोगे भैया ये टी डी टी रख दो और नीचे कितना बन जाएगा वन प्लस एक्स स्क्वायर के यहाँ टी रखोगे टी स्क्वायर, तो बेसिकली ये टी बन जाएगा, ये कैंसिल। तो डी टी कितना हो गया, इसका इंटीग्रेशन टी होता है, तो इसको रिप्लेस करते हैं भाई टी को, टी को हमने क्या माना था root one plus x square. आप चाहते डायरेक्ट यहाँ से Limit चेंज कर सकते हैं, बट हमने लास्ट में एक्स में कन्वर्ट करके यहाँ पे अब Limit रखा जीरो से लेके टू तक, तो ये हो जाएगा रूट फाइव और वन, यहाँ पे रूट फाइव माइनस वन, ये आपका फाइनल आंसर। तो इसका आंसर कितना आ गया, रूट फाइव माइनस वन। तो ध्यान क्या देने वाली चीज है भाई, सबसे पहली बात आपको limit n tending to infinite one by n sigma और ये एफ आर बाई एन का फंक्शन होना चाहिए। अब मार्च में एक इसके बेसिस पे सवाल आया था भाई, और इस बार भी आ सकता है। तो ये JEE Main में एनटीए अगर आप सवाल सॉल्व करते होगे तो आपको पता चलता होगा ये बड़ा फेवरेट टॉपिक चल रहा है एनटीए का। जैसे ये सवाल था, ये मार्च शिफ्ट में पूछा हुआ है, है ना। तो भाई कई बच्चे कंफ्यूज होंगे भैया इसे करा कैसे जाए। तो भाई आपको साफ साफ दिख रहा है limit n tending to infinite, ये टू बाई एन है, चलो इतना तो चल रहा है। ये चीज क्या लिखा है यार, ये यहाँ पे एफ वन को हम f of n by n लिख सकते हैं ना। कहोगे यार ये चीज तो जो भैया लिखा है sigma r is equal to one से लेके एन तक f of r by n ही तो लिखा है। कहोगे यार ये तो सही बात बोला, ये f of r by n लिखा है, वन से लेके वन रखो टू रखो और एन तक हम जा रहे हैं। अब कुछ करना नहीं है भाई, सिंपली यहाँ पे ए से बी माना, हालांकि आप इसे डायरेक्टली एग्जाम में करोगे, मैं यहाँ पे आपको समझाने के लिए कर रहा हूं। अब कितना हो जाएगा भाई, ये वन बाई एन और इंटू टू मैंने बाहर रखा और इसको हमने बोल दिया भाई ये एफ एक्स हो जाएगा। और अभी तो हम इसको रिप्लेस डायरेक्टली चलो कर देते हैं वन बाई एन को, चूंकि हम डेफिनेट में लिख रहे हैं तो यहाँ पे सिंपली हम डी एक्स लिख देते हैं। ए कितना हो जाएगा, कहोगे ए हो जाएगा limit n tending to infinite, clear, one by n, ये हो गया जीरो, और ऊपर वाला Limit कितना हो जाएगा, कहोगे limit n tending to infinite n by n, तो वन हो जाएगा। तो ये कितना बन गया two time zero to one, और यहाँ एफ एक्स डी एक्स है तो एफ एक्स फंक्शन कितना दिया था लॉग टू, One plus tan pi x by four दिया है और यहाँ पे आपको डी एक्स दिया है। बस अब सिंपल सी बात है, इसको सॉल्व कर लोगे, सॉल्व अब आपकी मर्जी भाई डेफिनेट इंटीग्रेशन कैसे सॉल्व करते हो। हालांकि मैं आपको हिंट दे देता हूँ, f of a minus x वाला फॉर्मूला लगाएंगे और मुझे कमेंट सेक्शन में इसका आंसर बता देना। और किस Mini Concept पे तुम्हें वीडियो चाहिए, जैसे कई बच्चे कमेंट में limit as a sum बोले थे कल की वीडियो के बाद, है ना, तो आपको जिस टॉपिक पे लगता है भाई कि भैया आर्गुमेंट पे वीडियो चाहिए या पैराबोला के टेंजेंट पे चाहिए या सरकम सेंटर ऑर्थो, मतलब जो भी आपको टॉपिक में ऐसा लगता है दिक्कत कि जिसे हम पाँच मिनट में क्विकली रिवाइज कर सकें, जैसे आज हमने इसे रिवाइज किया, उस टॉपिक को बता देना, मैं जल्दी जल्दी करके उसका वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो अगर चैनल पे नए हो भाई, चैनल को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं जल्दी, thank you very much.